देखो बच्चों, हम लोग आज एक नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं और ये टॉपिक है Indefinite Integration. देखो क्या है, पूरा का पूरा इंटीग्रल कैलकुलस इस टॉपिक पर बेस्ड है, है ना। जैसे अब पहले हम Indefinite Integration पढ़ेंगे, फिर डेफिनेट पढ़ेंगे, फिर एरिया पढ़ेंगे, फिर डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ेंगे। लेकिन ये जो पूरा अपना इंटीग्रल कैलकुलस का पार्ट है ये Indefinite Integration पर बहुत ज़्यादा बेस्ड है, है ना। तो जितना स्ट्रांग हमारा Indefinite Integration होगा उतना ही हम आगे और अच्छा कर पाएंगे, है ना। तो देखो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं Indefinite Integration. देखो ध्यान दो, जैसे हम लोगों ने पहले डिफरेंशिएशन पढ़ा हुआ है और डिफरेंशिएशन के बहुत सारे बेसिक फार्मूले हमको आते हैं। मैं आपको थोड़ा सा रिकॉल कराता हूँ। देखो ध्यान दो, हम लोगों का टॉपिक है Indefinite Integration, ठीक है, Indefinite Integration. देखो ध्यान दो बच्चों, जैसे कि क्या होता है, Indefinite Integration शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक बातें बताता हूँ। देखो क्या होता है, एक बहुत इंपॉर्टेंट रूल है कैलकुलस के अंदर, और वो रूल ये कहता है कि integration and differentiation are converse process of each other. मतलब इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन ये दोनों के दोनों एक दूसरे के कन्वर्स प्रोसेस हैं, मतलब जस्ट उल्टे प्रोसेस हैं। और ये रूल इतना इंपॉर्टेंट रूल है कि थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करके आगे जाके इसी रूल को बना दिया जाता है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस। सोचिए, है ना, मतलब कैलकुलस की सबसे बेसिक बात इस रूल में छिपी हुई है। क्या रूल है ये? देखो रूल है, देखो इंटीग्रेशन, ठीक है, is converse process of differentiation, ठीक है, या ऐसा भी कह सकते हैं integration and differentiation are converse process of each other, बात बराबर है। मतलब इंटीग्रेशन जो है वो डिफरेंशिएशन का कन्वर्स प्रोसेस है, या डिफरेंशिएशन भी इंटीग्रेशन का कन्वर्स प्रोसेस है, या ये दोनों ही एक दूसरे के कन्वर्स प्रोसेस हैं, ऐसा हम कह सकते हैं। और इसी रूल को थोड़ा मॉडिफाई करने के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम की फॉर्म में बदल दिया गया और उस थ्योरम को कहा जाता है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस। ये हम लोग डेफिनेट इंटीग्रेशन में जाके सीखेंगे, है ना। तो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस जो है इसी रूल की थोड़ी सी मॉडिफाइड फॉर्म है और ये रूल हम लोग सीखेंगे जा करके डेफिनेट इंटीग्रेशन में। तो देखो अब जैसे ये रूल क्या कहता है कि integration is converse process of differentiation. मतलब जैसा कि मान लो हमने कोई फंक्शन लिया स्मॉल एफ एक्स और उसका डिफरेंशिएशन किया और मान लीजिए वो डिफरेंशिएशन जी एक्स आया, है ना। मैंने ऐसा मान लिया, है ना, कि स्मॉल एफ एक्स का डिफरेंशिएशन जी एक्स से मैंने ऐसे मान लिया।
तो इसका मतलब क्या हो गया कि अगर हम जी एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे, है ना, तो हमको मिल जाएगा स्मॉल एफ एक्स, है ना। मतलब स्मॉल एफ एक्स का डिफरेंशिएशन जी एक्स है, तो जी एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बोलो, स्मॉल एफ एक्स। ध्यान दीजिए, देखो एक्चुअली होता क्या है, जैसे मान लो अगर हम लोग स्मॉल एफ एक्स में एक कांस्टेंट सी ऐड कर दें, तो अब देखो होगा क्या, अगर हम कांस्टेंट सी ऐड कर देंगे तो एक्चुअली सी का डिफरेंशिएशन तो जीरो ही रहेगा। तो कुल मिलाकर के डिफरेंशिएशन हमें एफ एक्स का करना है, जो कि हमने यहाँ पर जी एक्स मान लिया है, क्योंकि सी ऐड करने से डिफरेंशिएशन पर फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि डिफरेंशिएशन सी का जीरो हो जाएगा। तो अब देखो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम जी एक्स का इंटीग्रेशन करते हैं तो ये जी एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा small f x plus c. देखो ध्यान दो, small f x plus c. तो क्या होता है, इस प्रकार का जो इंटीग्रेशन होता है इसी को हम कहते हैं Indefinite Integration, क्योंकि इसमें एक कांस्टेंट सी हमेशा रहता है और इस कांस्टेंट को कहा जाता है, ध्यान दीजिए, कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन, है ना। इस कांस्टेंट को हमेशा हम कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन कहते हैं और ये constant of integration indefinite integration में हमेशा दिखाई देगा। तो इसी की वजह से इसको हम Indefinite Integration भी कहते हैं, क्योंकि क्या होता है देखो, c की वैल्यू अलग-अलग हो सकती है, c की वैल्यू वन हो सकती, टू हो सकती, थ्री हो सकती, तो उससे क्या होता है कि इसके इंटीग्रेशन के अलग-अलग आंसर आ जाते हैं, क्योंकि c कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए इस प्रकार के इंटीग्रेशन को हम बोलते हैं Indefinite Integration और इस c को कहते हैं कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। और ये constant of integration indefinite integration में हमेशा आएगा, ध्यान रखना। हाँ, आगे चल के जब हम डेफिनेट पढ़ेंगे, डेफिनेट में क्या होता है, इसी में लिमिट लग जाते हैं, इंटीग्रेशन में लिमिट लग जाते हैं, तो उसको हम कहते हैं Definite Integration. वो आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे। तो जब हम डेफिनेट पढ़ेंगे तो डेफिनेट में ये सी नहीं यूज किया जाता, ध्यान देना। लेकिन इनडेफिनेट के हर आंसर में ये सी हमेशा साथ में ऐड किया जाएगा। सी कह लो, सी वन कह लो, सी टू कह लो, के कह लो, कुछ भी कोई कांस्टेंट आप यहाँ पर मान सकते हैं, है ना। तो ये इंटीग्रेशन का सबसे पहला पॉइंट है कि इंटीग्रेशन क्या होता है, डिफरेंशिएशन का कन्वर्स प्रोसेस होता है। मतलब अगर हमने एक फंक्शन स्मॉल एफ एक्स लिया, उसका डिफरेंशिएशन जी एक्स है, तो जी एक्स का इंटीग्रेशन हमेशा क्या हो जाएगा, स्मॉल एफ एक्स, ठीक है। और अगर हम उसमें सी ऐड करेंगे तो डिफरेंशिएशन पर फर्क पड़ता नहीं है, इसलिए बेसिकली हम लोग यहाँ पर जी एक्स के इंटीग्रेशन को more correct small f x plus c लिखते हैं, हमेशा ध्यान दो, है ना। तो किसी भी इंटीग्रेशन को करने के बाद हम उसमें सी जरूर ऐड कर देते हैं। तो क्या होता है, हम लोगों ने डिफरेंशिएशन के जितने भी फार्मूले पढ़े, जैसे कि मान लो हम लोगों ने डिफरेंशिएशन का मान लीजिए एक फार्मूला पढ़ा है साइन एक्स, तो साइन एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है बोलो कॉस एक्स, ठीक है। तो इसका मतलब देखो ये हुआ कि कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बोलो साइन एक्स हो जाएगा, क्योंकि इसका डिफरेंशिएशन ये तो इसका इंटीग्रेशन ये, लेकिन इंटीग्रेशन है और वो भी इंडेफिनिट है, इसलिए यहाँ पर हम एक कांस्टेंट अपनी तरफ से जोड़ देंगे। तो मतलब कॉस एक्स के इंटीग्रेशन का हमें एक फार्मूला मिल गया, तो कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा बोलो small sine x plus c, है ना। देखो ध्यान दो, जैसे मान लीजिए अगर हम लोग कॉस एक्स का करते हैं डिफरेंशिएशन तो हमको मालूम है वो माइनस साइन एक्स आता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम माइनस साइन एक्स का इंटीग्रेशन करेंगे तो वो क्या हो जाएगा बोलो कॉस एक्स हो जाएगा। और हाँ, ये जो माइनस है ये हम बाहर ला सकते हैं, ध्यान देना कोई भी कांस्टेंट नंबर इंटीग्रेशन के बाहर आप ला सकते हो। तो जैसे हम माइनस वन को बाहर ले आए तो हो गया साइन एक्स बराबर क्या हो गया बोलो कॉस एक्स। अब दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा साइन एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा बोलो माइनस कॉस एक्स, और इसमें भी हम एक प्लस सी ऐड कर देंगे, ध्यान दो। तो इसका मतलब ये हुआ कि साइन का इंटीग्रेशन क्या बन गया बोलो माइनस कॉस, है ना, जबकि साइन का डिफरेंशिएशन प्लस कॉस है। तो देखो क्या होगा, जैसे जैसे हम आगे इंटीग्रेशन पढ़ेंगे थोड़ा डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में कंफ्यूजन भी होगा, लेकिन ये कंफ्यूजन अभी होना जरूरी है क्योंकि अगर अभी कंफ्यूजन हुआ तो वो दूर हो जाएगा, लेकिन अगर ये कंफ्यूजन अभी नहीं हुआ तो सीधे जाके एग्जाम में होगा, जो समस्या है। तो जितना कंफ्यूजन अभी हो जाए उतनी कोई दिक्कत नहीं है ना। तो थोड़ा सा हमें फार्मूलों पर ध्यान देना पड़ेगा, कहाँ प्लस है कहाँ माइनस। साइन का डिफरेंशिएशन कॉस, तो कॉस का इंटीग्रेशन साइन, कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन, लेकिन साइन का इंटीग्रेशन क्या हो गया बोलो माइनस कॉस। तो इस तरीके से इंटीग्रेशन के जितने भी बेसिक फार्मूले हैं ये सब डिफरेंशिएशन को उल्टा कर करके बनाए गए। देखो जैसे हमको मालूम है कि tan x का डिफरेंशिएशन होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि सेक स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा tan x plus सी, है ना। तो देखो tan का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर हो गया और सेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो गया tan x, है ना। तो जितने भी डिफरेंस इंटीग्रेशन के बेसिक फार्मूले हैं ये सब डिफरेंशिएशन को उल्टा करके बनाए जाते हैं। देखो जैसे मान लो हम लोग सेक एक्स का डिफरेंशिएशन करते हैं और ये आता है sec x into tan x, तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि sec x into tan x का इंटीग्रेशन हो जाएगा सेक एक्स प्लस सी, है ना। इसका डिफरेंशिएशन ये तो इसका इंटीग्रेशन ये, है ना। इतनी बातों को लिखो, अभी मैं और इस टॉपिक को आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ध्यान से पढ़ना है। पहले स्टार्टिंग के बेसिक फार्मूले, फिर उस पर बेस्ड और नए नए क्वेश्चन। लिखो बच्चों ध्यान से इसको पहले।